नमस्कार, मैं बीरम देव, असिस्टेंट प्रोफेसर हिंदी, राजकीय कन्या महाविद्यालय बूंदी। आज के इस कालांश में हम अध्ययन कर रहे हैं बीए पाठ प्रथम वर्ष, विषय हिंदी साहित्य, इकाई तृतीय। इकाई तृतीय के अंतर्गत हमारे जो पाठ्यक्रम है उसमें सूरदास, तुलसीदास, मीराबाई और रसखान, ये चार भक्ति काल के कवि लगे हुए हैं। इसमें से आज हम अध्ययन करेंगे सूरदास द्वारा रचित पदों की हैं, जो पद हैं उनकी व्याख्याओं की। सूरदास का पद है, अविगत गति कछु कहत न आवे, जो गूंगे मीठे फल को रस अंतर्गत ही भावे। परम स्वाद सबहि सुनिरंतर, अमित तोष उपजावे। मन बानी को अगम अगोचर, सो जाने जो पावे। रूप रेख गुण जात जुगति, बिनु निरालंब कित धावे। सब विधि अगम विचार ही ताते, सुर सगुन पद गावे। तो सबसे पहले संदर्भ लिखेंगे कि प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तिका भक्ति काव्य के अंतर्गत आए हुए भक्ति काल की सगुण भक्ति काव्यधारा की उपशाखा कृष्ण काव्यधारा के प्रतिनिधि कवि सूरदास द्वारा रचित विनय तथा भक्ति के पद से या शीर्षक से संकलित किया गया है। प्रसंग। प्रस्तुत अवतरण में सूरदास ने निराकार ईश्वर की उपासना के बजाय सगुण साकार ईश्वर की उपासना करने पर बल दिया है और कारण भी बताया है कि सगुण साकार ईश्वर की हमें उपासना क्यों करनी चाहिए। सूर का मानना है कि जो निर्गुण निराकार ईश्वर है, जिसका कोई रूप रंग कोई आकार नहीं है, उसकी भक्ति करना, उसकी उपासना करना बड़ा मुश्किल है। और जो सगुण नर शरीर रूपधारी जो ईश्वर हैं, उसकी भक्ति करना सहज सरल है। इसीलिए सूरदास सगुण भक्ति करने पर बल देते हैं और कारण भी बताते हैं। व्याख्या।
अभिगत गति कछु कहत न आवे, जो गूँगे मीठे फल को रस अंतर मन ही भावे। सूरदास कहते हैं कि उस अभिगति अज्ञेय ईश्वर की अभिगति जो अज्ञेय है, जो निर्गुण है, जो निराकार है, गति कछु कहत ना आवे, जो ऐसा ईश्वर है जो निर्गुण निराकार, जो सर्वव्यापी हैं, जो दिखाई नहीं देता है, ऐसे ईश्वर की लीला करना, जो ऐसा जो ईश्वर लीला करता है, उस ईश्वर के बारे में कहना, उसका गुणगान करना, उसकी प्रशंसा करना, उसके बारे में बताना बड़ा मुश्किल है। जो गूँगे मीठे फल को रस अंतर मनी भावें, क्या जिस प्रकार से गूँगे व्यक्ति को मीठे फल का स्वाद तो आता है, परंतु वह उसके विषय में कुछ नहीं कह कुछ नहीं कह सकता, वह उसके स्वाद के बारे में बता नहीं सकता। अंतर्गति भावे, वह सिर्फ उस गुड़ का अंतर मन में ही स्वाद महसूस कर सकता है, उसको बता नहीं सकता। उसी प्रकार से जो निर्गुण निराकार ईश्वर हैं, उसके स्वरूप के बारे में, उसके बारे में बताया नहीं जा सकता। उसे तो वही जान सकता है जिसने निर्गुण निराकार ईश्वर को जाना हो, समझा हो, इसको महसूस कर सकता है। परम स्वाद सभी सुनिरंतर अमृत तोष उपजावे। गूँगा व्यक्ति उस स्वादिष्ट जो पदार्थ है, जो गुड़ है, उसका अंतर मन में ही स्वाद महसूस कर सकता है, प्रसन्न हो सकता है, लेकिन उसे व्यक्त नहीं कर सकता। उसी प्रकार से मन बाने को अगम गोचर सो जाने जो पाऊँ, उसी प्रकार से मन से वाणी से उस अगम अगोचर ईश्वर को के बारे में कुछ नहीं बताया जा सकता। सो जाने जो पावे, जिसने उसे पाया है वही उसको जान सकता है, वही उसके बारे में महसूस कर सकता है। रूप रेख गुण जात जुगती बिन निरालंब कित धावे, कि जिसका कोई रूप नहीं है, कोई आकार नहीं है, कोई गुण नहीं है, कोई जाति नहीं है, बिनु कित धावे, ऐसे निर्गुण निराकार ईश्वर की कैसे भक्ति की जा सकती है, कैसे उसकी आराधना की जा सकती है। सब विधि अगम विचारे ताते, सूरदास करे कि मैं सभी विधियों से उस अगम अगोचर ईश्वर के बारे में विचार करके थक गया हूँ, लेकिन मैं उसके बारे में कुछ कह नहीं सकता। इसीलिए सूरदास सगुण पद गावे, इसलिए कह रहे हैं कि सूरदास ने निर्गुण निराकार ईश्वर की अपेक्षा सगुण साकार ईश्वर के मैं पद गाता हूँ, उनकी भक्ति करता हूँ, उनकी स्तुति वंदना करता हूँ। पद का सारांश ये है कि निर्गुण निराकार ईश्वर की भक्ति करना उसी प्रकार से कठिन है जिस प्रकार से गूँगे व्यक्ति के द्वारा उस खाए हुए गुड़ के स्वाद को व्यक्त करना। विशेष सगुण भक्ति की सरलता और निर्गुण भक्ति की जटिलता का भाव व्यक्त हुआ है। बिंदु नंबर दो, इसमें अनुप्रास और काव्य लिंग अलंकार की छटा शोभनीय है और इसकी जो पद योजना है वो भावानुकूल मधुर है। धन्यवाद।